नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पर फॉरेस्ट गार्ड के फिजिकल से संबंधित मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूँ जो कि यहाँ पर आपके आगे आने वाले फिजिकल में काम आने वाले और आपको ध्यान भी देना चाहिए। कुछ ऐसी ऐसी छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान भी रखना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले अपन यहाँ से शुरुआत करते हैं सीकर से कि आज सीकर में जो लड़कियों का फिजिकल था उनमें यहाँ पर कितनी लड़कियों को डिस्क्वालीफाई किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर गर्ल्स की बात करें तो यहाँ पर आठ गर्ल्स, कितनी? आठ गर्ल्स, आठ गर्ल्स को ही डिस्क्वालीफाई किया गया है। बाकी सभी गर्ल्स है वो फिजिकल में पास है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और कल उनकी क्या है, रनिंग है, कल उनकी रनिंग है। तो आपको रनिंग में क्या ध्यान रखना है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पर सब, अब यहाँ पर एक बात करते हैं अजमेर की। दोस्तों कल अजमेर में जो फिजिकल हुए ना, उनमें रनिंग में रनिंग में जो चार स्टूडेंट है उनकी हालत खराब हो गई थी। दोस्तों वो धूप के कारण है बेहोश हो गए थे, जिनके कारण ये चार स्टूडेंट वो फेल हो गए थे। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है कि ये रनिंग है वो बहुत ही आसान हो जाए। तो दोस्तों आपकी जो रनिंग है वो लगभग पांच बजे के आसपास स्टार्ट होने वाली है। पांच बजे के बाद ही स्टार्ट होगी, पांच बजे से पहले स्टार्ट नहीं होगी। तो दोस्तों जो आपको चार घंटे इसमें मिल रहे हैं, कितने घंटे? चार घंटे। चार घंटे में स्टार्टिंग के जो दो घंटे हैं, स्टार्टिंग के दो घंटे जब तक धूप नहीं आती है तब तक आप जितनी ज्यादा रनिंग हो सके उतनी ज्यादा आप थोड़ा-थोड़ा दौड़ दौड़ कर ही रनिंग को खींच लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों अगर इन स्टार्टिंग के दो घंटों में आपने रनिंग को खींच लिया, उसके बाद में यहाँ पर धूप आ जाएगी कितने बजे तक, सात बजे तक। सात बजे तक धूप आने के बाद में बाकी के दो घंटे आप आराम से पैदल चल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सभी को पानी की व्यवस्था, नींबू की व्यवस्था की गई है, तो आप बीच बीच में पानी लेते रहे, नींबू लेते रहे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए दोस्तों ये रनिंग में यहाँ पर राउंड काउंट कौन करता है, ये यहाँ पर बहुत ज्यादा कमेंट आ रहा है कि राउंड काउंट कौन करता है। तो दोस्तों जैसे कि मान लो सौ स्टूडेंट वो रनिंग करे तो आपके लिए यहाँ पर पांच काउंटर लगाए जाएंगे अलग अलग। कितने? पांच काउंटर। और आपको बता दिया जाएगा कि एक से बीस तक इसमें, बीस से चालीस तक, चालीस से साठ तक और साठ से अस्सी और अस्सी से सौ तक। यहाँ पर आपको जैसे जैसे राउंड काटते जाने हैं वैसे वैसे आपको बताना बताना बताते जाना है कि आपको चेस्ट नंबर दिए जाएंगे। जैसे किसी का चेस्ट नंबर अगर दस है तो यहाँ पर राउंड काटते समय ये टेबल पर बता के जाएगा कि मैं चेस्ट नंबर दस आ गया हूं, तो वहां पर आपका जो राउंड है वो एक लिख दिया जाएगा। इस तरह से आपके जो राउंड है वो काउंट होंगे, आपको कोई टेंशन नहीं है काउंट करने की। यहाँ पर व्यवस्था की गई है, यहाँ पर सभी के राउंड है वो काउंट कर लिए जाएंगे। और ऐसे दोस्तों इन सभी में राउंड वो काउंट होंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर चेस्ट की बात करें दोस्तों, चाहे लड़की हो या लड़का, बॉयज एंड गर्ल्स, दोनों को चेस्ट में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी तक सभी को ही पास किया गया है, चेस्ट में सभी को ही पास किया गया है। अभी तक जहां भी जिस जिले में भी फिजिकल हुए है, किसी भी स्टूडेंट को जो चेस्ट है उसमें एक को भी फेल नहीं किया गया, सभी को पास किया गया है। कोई घबराने वाली बात नहीं है। चेस्ट में आपका चेस्ट है वो आराम से हो जाएगा। और लड़कियों को भी यहाँ पर किसी को भी अभी तक डिस्क्वालीफाई चेस्ट में नहीं किया गया है। तो दोस्तों अब जो मेन चीज है ध्यान रखने वाली वो है कि रनिंग को आपको कैसे करना है, ये मैंने आपको बता दिया है। क्योंकि दोस्तों ये स्ट्रेटजी अपनाओगे तो आराम से आपकी जो रनिंग हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों जो स्टार्टिंग के दो घंटे हैं उनमें आप थोड़ा थोड़ा जॉगिंग करके आप थोड़ा स्पीड स्पीडली आप दो घंटे में लगभग जितना कवर कर सको उतना कर लेना। क्योंकि दोस्तों धूप आने के बाद में यहाँ पर हालत खराब हो जाती है, जिसके कारण यहाँ पर अजमेर में जो चार स्टूडेंट वो बेहोश हो गए और उसके बाद वो रनिंग से भी डिस्क्वालीफाई हो गए थे। अगर दोस्तों अभी भी आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो लाइक जरूर करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।